जी डी बक्षी साब हम देख रहे हैं कि अगर इका दुका ऐसी चीजों को छोड़ दे तो देश एक साथ होकर आगे बढ़ रहा है लोगों का गुस्सा ये तस्वीरे देखे मुंबई की हैं बक्षी साब देखें बिल्कुल ये जायज गुस्सा है और ये गुस्सा सरकार को प्रिलना देगा सरकार को वो शक्ति देगा वो ताकत देगा कि महां भारत करनी है तो हो जाए अरे नुक्सान होगा तो ठीक है है शान तेरी कभी कम न हो ए वतन मेरे वतन हम भारत की शान कम नहीं होने देगे हमें कुर्बानी देनी पड़ेगी हम देगे और ये पाकिस्तान समझ ले तुम युद्ध करोगे तुम्हारा एकॉनमी का सबा सत्या नाश हो जाएगा जो च ये जो लेके जा रहे हो ना अपने हाथ में बिगिंग बोल हम तुमको वाकई बिकारी बना कर छोड़ेंगे आप बड़ा हीरो बना रहे हो ये असर मजूद को ये इसने दो बार हमारे देशों के बीच में लड़ाई कराने की कोशिश की थी इतना शौक है ना लड़ाई का इतना शौक है लड़ाई का तो आपकी इच्चा फूर्ण होगी और अब तो देखिए पूरा देश अपनी सरकार के साथ है तमाम अपोजिशन पार्टी अपनी सरकार के साथ है इससे अच्छा युद्ध का समय नहीं मिलेगा किसी को इतनी ख्वाइश है इतनी तमन्ना है तो हो जाए ना साब हो जाए हमारे लड़के भी बहुत परिशान है हमारे लड़के भी बहुत दाथ भीच के बैठे हुए है बड़ी देर से गुसा रोक के बैठे हुए है अब उबल पड़े तो उबल पड़े साब तुमको भी तिखा दे कि हमारी इज़त से खेलने का मत क्या होता है यह पगड़ी की तरफ हाथ मत उठाओ हम वह हाथ दोर डालेगे देखिए मैं जरा एक कौशन देना चाहूंगा यह दिस यह जो दार है इसका हीरो मत बनाईए मैंने बहुत तो डापरेशन्स डील किये हैं सुसाइड बारॉ और सीउसाइड जो इसको इसते अबर खोद के मटी अटी इसको डबोलते हैं डालने के लिए ताकि विलकुल वो एक जैसे ड्रग्स भी कई बारी दी जाती है इंजेक्शन दिये जाते हैं हीरो मत बनाईए इसका असली जो है मास्टर माइंड वो गाजी है उस तक पहुंचना बहुत जरूरी है मुझे पक्का यकीन है अगले एक दो दिन में उसको मार गिराएंगी हमारी फार्ज क्योंकि जब मैं था वहां पर हम लोग जो आईडी एक्सपर्ट थे उसको प्राइल वाले होते हैं यह जो हिपनो कंट्रोल्ड होते हैं और यह बिल्कुल इनको सेख रिफिशल लैम्ब की तरा इस्तमाल जाता है तसवी कश्मीरी इस्तमाल किया है वह गाजी खोद नहीं आया इसके लिए मिलग को का यह लड़का एक साल इसने तकरीबन दो दो अपने दल